hello guys, कैसे हो आप सभी? गाइस, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, इस टाइम मेरे पास Redmi का Note 7 device है, जिसके अंदर मैंने सक्सेसफुली जो kernel su है उसकी हेल्प से मेरे device को रूट कर रखा है। आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, मुझे kernel su बिल्कुल वर्किंग देखने के लिए मिल रहा है। इसी के साथ में मैं आपको जो रूट चेकर की एप्लीकेशन है उससे भी चेक करा देता हूँ कि मेरा device kernel su की हेल्प से सक्सेसफुली रूटेड है या फिर नहीं। तो जैसे कि आप सभी देख सकते हो, kernel su की हेल्प से मेरा device सक्सेसफुली रूटेड है। इसी के साथ में जो kernel su में जितने भी फीचर्स है, जैसे कि ऐप्स को रूट की परमिशन देना, वो भी सक्सेसफुली वर्किंग है। आप भी यहाँ पे देखेंगे, ये देखिए थोड़ा लोडिंग ले रहा है, सारे device के ऐप मुझे यहाँ पे देखने के लिए मिल चुके हैं। इसके साथ में जो मॉड्यूल वाला ऑप्शन है वो भी यहाँ पे सक्सेसफुली वर्किंग है। मैंने एक मैजिस्क मॉड्यूल को यहाँ से इंस्टॉल भी कर रखा है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। तो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप अपने device में कैसे kernel su की हेल्प से अपने device को रूट कर सकते हो। लेकिन गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। गाइस, अपने device में kernel su को install करने के लिए सबसे पहले आपको दो फाइल्स चाहिए, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि गाइस, आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, पहली हमारी फाइल है kernel su की एपीके फाइल, जो कि एक एपीके है। उसके बाद हमें हमारे device का एक कर्नल फाइल चाहिए जिसके अंदर kernel su होगा। अब गाइस, अगर आपके पास Redmi का Note 7 या फिर Redmi का Note 7S device है तो इस फाइल का आपको डाउनलोड लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी कुछ डिवाइसेस के लिए kernel su है तो उसके लिंक भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको आपके किसी भी device के लिए kernel su की फाइल चाहिए तो आप अपने Telegram चैनल को चेक कीजिए, वहाँ पे आपको ये वाली जो kernel su की फाइल होती है आपके कर्नल में वो मिल जाएगी। अगर आपको कोई भी हेल्प ना मिले तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं हमारे Telegram Group का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पर आप आ जाइए। अगर आपके device के लिए kernel su होगा तो मैं आपको दे दूंगा। अब गाइस, हमें ये दो फाइल्स चाहिए। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि आपके device में कर्नल install करते टाइम आपका device ख़राब हो सकता है अगर आप कोई भी मेथड को आगे पीछे करोगे। तो गाइस, आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। अब मैं आपको क्या बता रहा हूँ, तो देखिए, सबसे पहले तो मेरे device में इस टाइम पे kernel su install है, तो मैं इसको अनइंस्टॉल कर देता हूँ और फिर आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि आपको क्या-क्या करना होगा। जैसे कि गाइस, आप सभी अपने स्क्रीन पे देख लीजिए, मैंने मेरे device में जो kernel su है उसको अनइंस्टॉल कर दिया। ये देखिए, मैंने एप्लीकेशन ओपन की kernel su की, यहाँ पे मुझे देखने के लिए मिल रहा है कि मेरा device अनसपोर्टेड है, यानी कि मेरे device में इस टाइम पे kernel su install नहीं है। अब गाइस, आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले आपके device को ऑफ करना है, यानी कि पावर ऑफ करना है। और गाइस, इस प्रोसेस को करने से पहले आपके device में कस्टम रिकवरी होनी चाहिए, कोई भी, आप चाहे टी डब्ल्यू आर पी यूज़ कर लो या फिर ऑरेंज फॉक्स। तो आपको क्या करना है, पावर और वॉल्यूम अप बटन को एक साथ में दबा के रखना है। जैसे ही आपका device थोड़ा वाइब्रेट करे तो आपको पावर के बटन को छोड़ देना और वॉल्यूम के बटन को दबा के रखना है। इससे आपका जो device है आपकी कस्टम रिकवरी में चला जाएगा। जैसे कि इस टाइम मैं ऑरेंज फॉक्स की कस्टम रिकवरी को यूज़ कर रहा हूँ।
अगर गाइस आपने अपने device में अभी तक टी डब्ल्यू आर पी या फिर ऑरेंज फॉक्स की कस्टम रिकवरी को इंस्टॉल नहीं किया तो आप ये वाली वीडियो देख लीजिए। अब गाइस जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, हमारी रिकवरी कुछ इस प्रकार से ओपन हो चुकी है। तो मैं सबसे पहले इसकी थीम चेंज कर लेता हूँ। तो गाइस जैसे ही आपके device में रिकवरी ओपन हो जाए, आपको सबसे पहले बैकअप के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपको प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ पर जाके आपको दो ऑप्शंस को सिलेक्ट कर लेना है। पहला है बूट और दूसरा डी यानी कि हमारे device में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है device के अंदर kernel su install करने में, तो हम हमारे device को एकदम ठीक कर सकते हैं इन दोनों पार्टीशन की हेल्प से। तो आपको इन दोनों को सिलेक्ट करके स्वाइप टू बैकअप बना लेना है। कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपके device में जो दोनों फाइल्स हैं इनका बैकअप बन जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अब आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद फाइल के ऑप्शन पे जाना है और मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आपने अपने Telegram चैनल से जो आपके device के लिए kernel su का जो कर्नल इंस्टॉल किया है, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको स्वाइप टू इंस्टॉल कर देना है। गाइस कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपका device में जो kernel su है वो भी सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। जो Redmi के Note 7 device के लिए सोनी का कर्नल है, इसका सारा क्रेडिट इनके डेवलपर्स को जाता है जिन्होंने इसको बनाया है। अब गाइस मेरे device में ये वाला कर्नल एक बार में फ्लैश नहीं होता, तो मैं इसको फिर से सेलेक्ट करके फ्लैश कर लेता हूँ, क्योंकि मैंने इसको ट्राई किया है। अगर आप इसको दो बार भी फ्लैश कर लोगे तो भी आपको कोई प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगी। आप चाहो तो इसको दो बार भी फ्लैश कर लें या फिर एक बार भी फ्लैश कर सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली रिबूट टू सिस्टम कर देना है। अब गाइस आपका जो device है वो रिबूट होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपको थोड़ा वेट करना और आपके device के जो पावर बटन वगैरह है उनको ज़्यादा छेड़ना नहीं है। तो गाइस अगर आप वेट कर रहे हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। जैसे ही मेरा device रिबूट होता है मैं आपको बताता हूँ कि अब आपको आगे क्या करना होगा। जैसे कि गाइस आप भी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो हमारा device सक्सेसफुली रिबूट हो चुका है, लेकिन हमें kernel su यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिल रहा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो दूसरी फाइल दी है एपीके वाली, आपको सिंपली उसे ढूंढना है। उसके अंदर जो kernel su वाली फाइल है उसके अंदर आपको सिंपली क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस जैसे आपके device में ये जो kernel su वाली एप्लीकेशन है आपको इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप देखोगे कि आपके device में जो kernel su है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अब गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आपको चेक करना है कि ये वर्किंग है या फिर नहीं, या फिर इंस्टॉल हुआ है या फिर नहीं, तो आपको सबसे पहले आपके device में जो सेटिंग्स हैं उन्हें ओपन करना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको जो एंड्रॉयड वर्जन है या फिर आपका अबाउट फ़ोन है उसमें जाना है। उसमें जाने के बाद एंड्रॉयड वर्जन में जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा कर्नल का, आप सिंपली उसे चेक कर लीजिए। इसके अंदर आपने जो फाइल अपने device में इंस्टॉल की है उसका नेम देखने के लिए मिल जाएगा।
जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने सोनिक्स का कर्नल फ्लैश किया था अपने device में, तो ये देखिए उसका नेम यहाँ पे दिखा रहा है। अब गाइस आपको अपने device में जो भी फाइल्स वगैरह यूज़ करनी है आप kernel su की हेल्प से यूज़ कर सकते हो, आपका device सक्सेसफुली रूटेड हो चुका है। अब गाइस अगर आपको जानना है कि kernel su का फुल यूज़ कैसे करते हैं, सारी परमिशंस वगैरह को कैसे यूज़ करते हैं, तो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपके लिए ये वीडियो बनाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। और गाइस अगर आपको जानना है कि kernel su और मैजिस्क मैनेजर में से कौन सा बढ़िया है, यानी कि आपको device को kernel su से रूट करना चाहिए या फिर मैजिस्क से, आपको अगर ये वाली वीडियो के बारे में कुछ जानना है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना, मैं इस टॉपिक पे भी आपके लिए वीडियो बनाने की कोशिश जरूर करूँगा। और अगर आपके पास कोई टॉपिक है जिस पे मुझे वीडियो बनानी चाहिए तो भी आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना, आपके बताए हुए टॉपिक पर अगर मैं वीडियो बना सकूँगा तो मैं आपके लिए ज़रूर वीडियो बना के लाऊंगा। बाकी गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।